नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका स्टडी फॉर civil services में। वीडियो को पूरा देखिए, कोई भी आपका फीडबैक है, कोई सजेशन है, तुरंत वीडियो में कमेंट करके जरूर बताइए। अच्छा लगे तो वीडियो लाइक जरूर कर लीजिए और ऐसे वीडियो लगातार फ्री में पाने के लिए चैनल को तुरंत सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को जरूर टैप कर लीजिए ताकि आगे भी सारे वीडियो आपको मिलते रहे। यूट्यूब में फॉलो करते हैं तो प्लीज ये वाला फ्री टेलीग्राम चैनल जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा। सारे नोटिफिकेशन, सारे अपडेट यहीं पे आते हैं, ध्यान रखिएगा। स्टडी फॉर civil services का कोई भी पेड ग्रुप अगर आपको ज्वाइन करना है तो सिर्फ eight five six four double eight zero five zero nine six nine six zero six zero eight nine seven five two three eight six four four five five यही नंबर है हमारे सिर्फ, जहां पे कॉल या व्हाट्सएप कर सकते हैं। इंस्टाग्राम पे हमारा पेज जरूर फॉलो कर लीजिएगा, study for civil dot services है। ट्विटर पे हमको जरूर फॉलो कर लीजिएगा, at the rate study for civils है। सारे क्वेश्चन अटेम्प्ट करिए और स्कोर अपना तुरंत कमेंट करके बताइए।
नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है स्टडी फॉर एग्जाम्स में। दोस्तों यूपीपीसीएस 2023 के लिए हम लोग उत्तर प्रदेश करंट अफेयर को कवर कर रहे हैं और यह इस सीरीज का तीसरा वीडियो है। इससे पहले दो वीडियो आ चुकी है और उसका जो लिंक है इसी वीडियो कमेंट बॉक्स में पिन कर दिया गया है। जो लोग वीडियो ना देखो वो लोग वीडियो जरूर देखें। वीडियो शुरू करने से पहले बताना चाहता हूँ, UPSC RO, BO, UPPSC prelim सहित हमारे कई पेड ग्रुप चल रहे हैं। अगर आप इन पेड ग्रुप से जुड़ना चाहते हैं तो ये हमारे दिए गए नंबर है, इस पर कॉल या व्हाट्सएप करके जो है जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। तो आइए दोस्तों शुरू करते हैं हम लोग पहला प्रश्न। हृदय योजना के तहत उत्तर प्रदेश के कौन से शहर चुने गए हैं? गोरखपुर, लखनऊ, मथुरा या वाराणसी? इसके लिए चार ऑप्शन दिया गया, आप लोग ऑप्शन पढ़ लीजिए। विरासत शहर विकास और विस्तार योजना, जिसे हम लोग हृदय के नाम जानते हैं, इस योजना को वर्ष 2015 में शुरू किया गया था और इसमें जो है देश के टोटल 12 शहरों को चुना गया था, जिनमें आपका अजमेर, अमृतसर, अमरावती, बादामी, द्वारका, गया, कांचीपुरम, मथुरा, पुरी, वाराणसी, वारंगल और वेलंकन्नी जो है चुने गए थे। इस प्रकार जो है उत्तर प्रदेश के दो शहर चुने गए हैं हृदय योजना के तहत। तो इसका जो ऑप्शन बी है वह सही है। आते हैं अगला प्रश्न लोग। उत्तर प्रदेश के कितने शहरों में डिफेंस कॉरिडोर नोड बन रहा है? चार, पाँच, छः या सात? तो उत्तर प्रदेश के कुल छः शहरों में जो है डिफेंस कॉरिडोर नोड बन रहा है, जिनमें अलीगढ़, आगरा, कानपुर, चित्रकूट, झांसी और लखनऊ है। यहाँ पर मैप प्रदर्शित किया गया है, आप इसे आसानी से समझ सकते हैं। अलीगढ़, आगरा, लखनऊ, कानपुर, झांसी और चित्रकूट, टोटल जो है छः शहरों में डिफेंस कॉरिडोर नोड बनाया जा रहा है। इसका जो ऑप्शन सी है वह सही है। उत्तर प्रदेश के किस मंडल में नंदी अभयारण्य की स्थापना की जा रही है? लखनऊ, अलीगढ़, झांसी या मुरादाबाद? आवारा पशुओं की पशुओं की संख्या पशुओं की समस्या को जो है दूर करने के लिए उत्तर प्रदेश के मुरादाबाद जिले में मुरादाबाद मंडल में नंदी अभयारण्य की स्थापना की जा रही है। मुरादाबाद मंडल में कई जिले हैं, उनमें से संभल जो जिला है, अमरोहा है और आपका बिजनौर, इन जिलों में जो है नंदी अभ्यारण्य की स्थापना की जा रही है। उत्तर प्रदेश में वर्तमान में जो कुल 18 मंडल हैं, आप लोग कमेंट बॉक्स में बताइएगा कि मुरादाबाद में कुल कितने जिले हैं, इसका उत्तर आप लोग कमेंट बॉक्स में बताइएगा। मुरादाबाद में कई जिले हैं जिनमें संभल है, अमरोहा है और बिजनौर। यह जो जिले हैं यह मुरादाबाद के अंतर्गत आते हैं। आते हैं अगला प्रश्न लोग, अंतर्राष्ट्रीय अभिधम्म दिवस कार्यक्रम का आयोजन कहाँ किया गया? ग्रेटर नोएडा, लखनऊ, सिद्धार्थनगर या प्रयागराज? तो इसका जो सही आंसर है वो ऑप्शन ए, 5 अक्टूबर से लेकर 9 अक्टूबर के मध्य जो है अंतर्राष्ट्रीय अभिधम्म दिवस कार्यक्रम का आयोजन किया गया था। और इसका जो आयोजन है वो गौतम बुद्ध विश्वविद्यालय जो ग्रेटर नोएडा में स्थित है वहाँ पर इसका आयोजन किया गया है। और इसमें जो है 20 से ज़्यादा देशों के जो प्रतिनिधि जो है इसमें शामिल हुए थे। तो इसका जो ऑप्शन ए है वह सही है। उत्तर प्रदेश में जैव विविधता पार्क कितने जिलों में स्थापित किया जा रहा है? 4, 5, 6 या 7? तो इसका जो सही आंसर है वो ऑप्शन ए, उत्तर प्रदेश के कुल 4 जिलों में जैव विविधता पार्क की जो है स्थापना की जा रही है। इनमें आपका हापुड़ है, बुलंदशहर है, बदायूं है और आपका मिर्जापुर है। मिर्जापुर टोटल जो है 4 जिलों में जैव विविधता पार्क की स्थापना की जा रही है उत्तर प्रदेश के। इसका जो ऑप्शन ए है वह सही है। उत्तर प्रदेश विधानसभा चुनाव 2022 संदर्भ में यहाँ पर 4 स्टेटमेंट दिया गया है। पहला जो स्टेटमेंट है इसमें कुल 47 महिलाओं ने विजय हासिल की और यह जो चुनाव है यह 5 चरणों में आयोजित किया गया था। यूपी की 18वीं विधानसभा विधानसभा के 23वें अध्यक्ष सतीश महाना बने और इस विधानसभा चुनाव में राष्ट्रीय लोकदल पार्टी ने 6 सीटें जीती थी। आपको पहचानना है कौन सा जो विकल्प है वह सही है। ऑप्शन आप लोग सामने दिया गया है, आप लोग ऑप्शन पढ़ लीजिए। इसका जो पहला स्टेटमेंट वह सही है। उत्तर प्रदेश विधानसभा चुनाव में कुल टोटल 37 महिलाओं ने जो है विजय हासिल की थी। उत्तर प्रदेश के साथ भारत के टोटल 5 राज्यों में जो है विधानसभा चुनाव आयोजित किए गए थे 2022 में। उनमें आपका गोवा था, मणिपुर था, पंजाब था, उत्तराखंड था और उत्तर प्रदेश। टोटल 5 राज्यों में जो है विधानसभा चुनाव आयोजित किए गए थे। और उत्तर प्रदेश जो चुनाव आयोजित किया गया था वह 5 चरणों में नहीं बल्कि 7 चरणों में आयोजित किया गया था। और यह जो है 10 फरवरी से लेकर 7 मार्च तक यह चुनाव आयोजित किया गया था, 7 चरणों में। इसका जो तीसरा स्टेटमेंट वह सही है। यूपी की जो 18वीं विधानसभा चुनाव हुआ था 2022 में, इसके पश्चात जो विधानसभा के अध्यक्ष चुने गए थे और वह सतीश महाना चुने गए थे और यह 23वें विधानसभा अध्यक्ष बने हैं। इनकी जो विधानसभा जो सीट थी वह कानपुर के महाराजपुर की सीट थी, सतीश महाना की, जो उत्तर प्रदेश विधानसभा के 23वें अध्यक्ष बने हैं। तो यह भी जो स्टेटमेंट वह सही है।
जो चौथा स्टेटमेंट वह गलत है। उत्तर प्रदेश विधानसभा चुनाव 2022 में राष्ट्रीय लोकदल पार्टी ने छः सीट नहीं बल्कि आठ सीट जीती थी। तो इस प्रकार जो है इसका जो पहला स्टेटमेंट है वह सही है, तीसरा सही है। इस प्रकार पहला और तीसरा जो स्टेटमेंट है वह यहाँ पर सही है। यहाँ पर आप लोग बी वाला ऑप्शन में यहाँ पे एक और तीन कर लीजिए और ऑप्शन बी जो है इसे सही कर लीजिए। पहला और तीसरा जो ऑप्शन है वह इस पहला जो तीसरा कथन जो है सही है। यहाँ पर जो विधानसभा चुनाव आयोजित किए गए थे, यहाँ पर सभी पार्टियों के हम लोग कितनी कितनी सीटें जीती उनको हम लोग देख लेते हैं। अपना दल ने टोटल बारह सीट जीती थी, बहुजन समाजवादी पार्टी ने एक सीट जीती थी। सबसे बड़ी पार्टी जो उभर कर आई है वह बीजेपी, जिसने टोटल 255 सीट जीती थी। इंडियन नेशनल कांग्रेस ने टोटल दो सीट जीती हैं। जनसत्ता लोकतांत्रिक ने जो टोटल दो सीट जीती थी। निर्बल इंडियन शोषित हमारा आम दल ने टोटल छः सीट जीती है। राष्ट्रीय लोकदल ने टोटल आठ सीट जीती है। और वर्तमान में जो उत्तर प्रदेश विधानसभा में विपक्ष की जो भूमिका निभा रही है वो आपकी समाजवादी पार्टी है। और इसके जो अध्यक्ष हैं अखिलेश यादव, यह वर्तमान में विधानसभा के जो है विपक्ष के नेता हैं। और सुहेल देव भारतीय समाजवादी पार्टी ने टोटल छः सीट जीती हैं। तो इस प्रकार जो है जो भी उत्तर प्रदेश विधानसभा चुनाव 2022 से रिलेटेड इंपॉर्टेंट फैक्ट थे हम लोग इसमें कवर कर लिए हैं। आइए देखते हैं अगला प्रश्न लोग। वर्तमान में उत्तर प्रदेश में गन्ना मूल्य का समर्थन मूल्य कितना है? गन्ने का जो है समर्थन मूल्य कितना है? तीन सौ बीस रुपये प्रति कुंतल, तीन सौ पचास रुपये प्रति कुंतल, तीन सौ चालीस रुपये प्रति कुंतल या तीन सौ पच्चीस रुपये प्रति कुंतल। तो वर्तमान में जो है गन्ने का जो समर्थन मूल्य है उत्तर प्रदेश में वह पच्चीस रुपये बढ़ाकर टोटल अब वर्तमान में हो गया है तीन सौ पचास रुपये प्रति कुंतल। पहले जो ये मूल्य होता था वह तीन सौ पच्चीस रुपये होता था, लेकिन वर्तमान में यह पच्चीस रुपये बढ़ाकर तीन सौ पचास रुपये कर दिया गया है। आते हैं अगला प्रश्न लोग। उत्तर भारत जीआई महोत्सव का आयोजन कहाँ किया गया? लखनऊ, प्रयागराज, वाराणसी या गोरखपुर? उत्तर भारत जीआई महोत्सव का जो आयोजन है वह 16 से 21 अक्टूबर 2022 के मध्य वाराणसी के बड़ा लालपुर के दीनदयाल हस्तकला संकुल में इसका आयोजन किया गया है। यहाँ पर एक फैक्ट आप लोग नोट कर लीजिए। अभी हाल ही में जो है लंगड़ा आम, लंगड़ा आम जो वाराणसी का है इसे जीआई टैग दिया गया है। साथ में जो आपका बनारसी पान है इसको भी जीआई टैग मिला है। बनारसी पान और लंगड़ा आम जो है यह बनारस का जीआई टैग है। और यहीं पर जो है उत्तर भारत जीआई जीआई महोत्सव का आयोजन किया गया है। इसका जो ऑप्शन सी है वह सही है। आते हैं अगला प्रश्न लोग।
उत्तर प्रदेश का तराई हाथी रिजर्व देश का कौन सा एलिफेंट रिजर्व है? इकतीसवां, तैंतीसवां, पैंतीसवां या चौंतीसवां? तो यह जो है देश का तैंतीसवां एलिफेंट रिजर्व है, तराई हाथी रिजर्व। इसे केंद्रीय पर्यावरण वन एवं जलवायु परिवर्तन मंत्रालय ने जो है इसे अधिसूचित किया है और यह उत्तर प्रदेश का दूसरा एलिफेंट रिजर्व है और देश का तैंतीसवां। इसका जो ऑप्शन बी है वह सही है। इंडिया फूड एक्सपो 2022 का आयोजन किस जिले में हुआ था? prayagraj, लखीमपुर खीरी, लखनऊ या कानपुर? तो यह 2 से 4 नवंबर 2022 के मध्य उत्तर प्रदेश के लखनऊ जिले में इंडिया फूड एक्सपो का आयोजन किया गया था और इसका जो उद्घाटन है वह मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने इसका उद्घाटन किया था। इसका जो ऑप्शन सी है वह सही है। फ्रांस के सहयोग से उत्तर प्रदेश के जिले में सोलर पावर प्लांट जो है स्थापित किया गया है। तो यह जो सोलर प्लांट स्थापित किया गया है यह मिर्जापुर में स्थापित किया गया है। यह मिर्जापुर के दादर कला गांव है, वहां पर 75 मेगावाट का जो है सोलर पावर प्लांट स्थापित किया गया है फ्रांस के सहयोग से। इसका जो ऑप्शन ए है वह सही है। उत्तर प्रदेश कितने शहरों को आकांक्षी जिला कार्यक्रम में शामिल किया गया है? 5, 9, 8 या 7? आकांक्षी जिला कार्यक्रम वर्ष 2018 शुरू किया गया है और इसमें उत्तर प्रदेश के टोटल 8 जिलों को जो है शामिल किया गया है। इन जिलों में सिद्धार्थनगर, बहराइच, बलरामपुर, चित्रकूट, चंदौली, आपका श्रावस्ती है, सोनभद्र है और फतेहपुर है। तो टोटल जो है 8 जिलों को शामिल किया गया है आकांक्षी जिला कार्यक्रम में उत्तर प्रदेश के। सबसे कम विकसित जिलों को जो है विकसित करने के उद्देश्य से यह आकांक्षी जिला कार्यक्रम शुरू किया गया है। और अभी हाल ही में 2022 में जो है नीति आयोग ने रिपोर्ट जारी की है। नीति आयोग ने रिपोर्ट जारी की है सबसे अच्छा आकांक्षी जिला की, तो इसमें जो प्रथम स्थान प्रदान किया गया है वह हरिद्वार को दिया गया है। हरिद्वार को जो है प्रथम स्थान प्रदान किया गया है और यह जो रैंकिंग जारी किया है यह नीति आयोग ने इसे जारी किया है। और इसमें जो है उत्तर प्रदेश के टोटल 8 शहर हैं और ये जो रैंकिंग जारी की गई थी टोटल 112 शहरों की रैंकिंग जारी की गई थी, जिसमें हरिद्वार जो है टॉप में रहा है। स्किल इंडिया इंटरनेशनल सेंटर की स्थापना कहाँ की गई थी? ग्रेटर नोएडा, लखनऊ, वाराणसी या गोरखपुर? तो इसका जो सही आंसर है वो ऑप्शन डी, विदेशी रोजगार के अवसरों को बढ़ावा देने के लिए जो है स्किल इंडिया इंटरनेशनल सेंटर की जो स्थापना की गई है वह वाराणसी में की गई है। इसका जो ऑप्शन डी है वह सही है। उत्तर प्रदेश में रामसर स्थलों की संख्या कितनी है? 8, 12, 9 या 10?
आज जो डेट है यह छः अप्रैल डेट है और अब तक जो है उत्तर में जो रामसर स्थलों की जो संख्या है वह आपकी टोटल दस है और पूरे देश में पचहत्तर है। अगर प्रश्न यहाँ पूछा था सबसे अधिक रामसर साइट किस किस राज्य में है तो आपके तमिलनाडु में है और तमिलनाडु कितना टोटल है? चौदह है और यूपी में दस है। इसका जो ऑप्शन डी है वह सही है। उत्तर प्रदेश राष्ट्रीय विधि विश्वविद्यालय का नामकरण किसके नाम पर किया गया? महात्मा गांधी, राजेंद्र प्रसाद, भीमराव अंबेडकर, दीनदयाल उपाध्याय। तो उत्तर प्रदेश राष्ट्रीय विश्वविद्यालय जो prayagraj में बनाया जा रहा है, prayagraj में बनाया जा रहा है, इसका जो नामकरण है वह भारत के पहले राष्ट्रपति राजेंद्र प्रसाद जी के नाम पर इसका नामकरण किया गया। उत्तर प्रदेश संदर्भ में यहाँ पर चार स्टेटमेंट दिया गया है। मनरेगा योजना के अंतर्गत वर्ष 2022-23 में प्रदेश में छब्बीस दशमलव दो नौ करोड़ से अधिक मानव दिवस सृजित कर प्रदेश द्वारा देश में प्रथम स्थान प्राप्त किया गया है। प्रधानमंत्री स्वनिधि योजना के अंतर्गत शहरी पथ विक्रेताओं को ऋण वितरण में प्रदेश को देश में प्रथम स्थान प्राप्त हुआ है। अटल पेंशन योजना के अंतर्गत पचहत्तर लाख नामांकन के उत्कृष्ट प्रदर्शन के साथ उत्तर प्रदेश प्रथम स्थान पर है। और चौथा जो स्टेटमेंट है वह प्रधानमंत्री सुरक्षा बीमा योजना के अंतर्गत चार दशमलव दो नौ करोड़ नामांकन के साथ उत्तर प्रदेश प्रथम स्थान पर है। तो यह भी हाल ही में डेटा जारी हुआ है। डेटा इंपॉर्टेंट उतना नहीं है जितना उत्तर प्रदेश का स्थान इंपॉर्टेंट है। तीन सभी में जो है उत्तर प्रदेश पहले स्थान पर है। मनरेगा में भी उत्तर प्रदेश जो है पहले स्थान पर है, सबसे अधिक कार्य दिवस उत्तर प्रदेश ने दिया है। साथ में जो है जो ऋणी बेचने वाले हैं, शहरी पथ विक्रेता विक्रेता होते हैं, उनको जो है सरकार की तरफ से एक छोटा अमाउंट प्रदान किया जाता है। प्रधानमंत्री स्वनिधि योजना में भी सबसे अधिक जो ऋण दिया गया है उसमें उत्तर प्रदेश द्वारा सबसे ज़्यादा दिया गया है और इसमें भी उत्तर प्रदेश पहले स्थान पर है। और अटल पेंशन योजना के तहत जो है सबसे अधिक जो नामांकन किया है वो उत्तर प्रदेश ने किया है और इसमें उत्तर प्रदेश का पहला स्थान है। और प्रधानमंत्री सुरक्षा बीमा योजना के अंतर्गत जो है चार सौ दो नौ करोड़ नामांकन करके जो उत्तर प्रदेश ने इसमें भी प्रथम स्थान प्राप्त किया है। तो यह सभी जो चारों जो स्टेटमेंट है वह सभी सही हैं। इसका जो ऑप्शन डी है वह सही है। ये आपकी परीक्षा के लिए काफ़ी उपयोगी फैक्ट है, इसलिए यहाँ पे इकट्ठा यहाँ पे लिया गया है। उत्तर प्रदेश सरकार ने जल जनित और वेक्टर जनित बीमारियों के प्रसार को रोकने के लिए दस्तक अभियान कब शुरू किया? पंद्रह जून 2022, पंद्रह अगस्त 2022, पंद्रह अप्रैल 2022 या पंद्रह जुलाई 2022। तो इसका जो सही आंसर है वह ऑप्शन सी पंद्रह अप्रैल 2022 को जो है दस्तक अभियान लॉन्च किया गया है उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा। और यह जल जनित और वेक्टर जनित बीमारियों के प्रसार प्रसार को रोकने के लिए किया गया था। और यह जो है 2023 में हाल ही में जो इसे फिर से शुरू किया जाने वाला है। तो यह लॉन्च कब किया गया है? तो इसे जो है लॉन्च 15 अप्रैल 2022 को शुरू किया गया है। इसका जो ऑप्शन सी है वह सही है। आते हैं अगला प्रश्न लोग।
उत्तर प्रदेश का पहला गिद्ध संरक्षण केंद्र कहाँ स्थापित किया गया? prayagraj, महाराजगंज, गोरखपुर या शाहजहांपुर? तो इसका जो सही आंसर है वो ऑप्शन बी महाराजगंज में। उत्तर प्रदेश का पहला गिद्ध संरक्षण केंद्र जो है स्थापित किया गया है, यह महाराजगंज जिले में स्थापित किया गया है। इसका जो ऑप्शन बी है वह सही है। सिल्क एक्सचेंज कहाँ स्थापित किया जा रहा है? वाराणसी, लखनऊ, सिद्धार्थनगर या prayagraj? रेशम कारोबार को बढ़ावा देने के लिए सिल्क एक्सचेंज जो स्थापित किया जा रहा है यह वाराणसी में स्थापित किया जा रहा है। इसका जो ऑप्शन ए है वह सही है। सिल्क एक्सचेंज जो है यह वाराणसी में स्थापित किया जा रहा है। उत्तर प्रदेश किस नाम से एक सामुदायिक, सामुदायिक रेडियो स्टेशन लॉन्च किया गया है? Radio Amrit, radio Jai Ghosh, radio Vijay या रेडियो सुशासन? लोक कलाओं व स्थानीय व्यंजनों को प्रमोट करने के लिए उत्तर प्रदेश के संस्कृत विभाग ने जो है रेडियो जय घोष स्टेशन जो है लॉन्च किया है। तो इसका जो ऑप्शन बी है रेडियो जय घोष। आते हैं अगला प्रश्न लोग। पूर्वांचल एक्सप्रेसवे के संदर्भ में यहाँ पर दो स्टेटमेंट दिया गया है। इसकी जो कुल लंबाई है वो 340.8 किलोमीटर इसकी कुल लंबाई है और यह 8 जिलों से होकर गुजरेगा। आपको बताना है कौन सा कथन सही है, केवल एक, केवल दो, दोनों या इनमें से कोई नहीं। तो इसका जो पहला स्टेटमेंट वह सही है। पूर्वांचल एक्सप्रेसवे की जो कुल लंबाई है वो 340.8 किलोमीटर इसकी कुल लंबाई है। दूसरा जो स्टेटमेंट यह गलत है, यह उत्तर प्रदेश टोटल जो है 9 जिलों से होकर गुजरेगा और यह जो जिले हैं यह आपका लखनऊ है, बाराबंकी, अमेठी, सुल्तानपुर, अयोध्या, अंबेडकर नगर, आजमगढ़, मऊ और आपका गाजीपुर। टोटल जो है 9 जिलों से होकर जाएगा उत्तर प्रदेश के पूर्वांचल एक्सप्रेसवे। आशा है आप सभी को बहुत कुछ जानने को मिला होगा। वीडियो को पूरा देखने धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।